आपका स्वागत है Life Science Cafe में। ये है हमारा सेकंड पार्ट। हम कर रहे हैं morphology of flowering plants. Morphology of flowering plants आपने अपनी बुक में से भी पढ़ लिया होगा, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स देख के भी पढ़ लिया होगा। चलिए आपकी नॉलेज को टेस्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में हम शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 से। जो मेन डिफरेंस होता है क्रीपर्स का और ट्रेलर्स का, वो क्या होता है? एक्चुअली क्रीपर्स जो होते हैं रूटेड होते हैं नोड्स पे और ट्रेलर्स रूटेड नहीं होते नोड्स पे। क्वेश्चन नंबर 12 है विस्कम इज़ ए, विस्कम क्या है? जैसे ही आप गूगल पे डालते हो विस्कम तो वो खुद ही बता देगा कि विस्कम क्या है। देखते हैं, ये देखिए, ये है हमारा विस्कम का प्लांट जो इस तरह से दिखाई देता है। विस्कम जो है पार्शियल स्टेम पैरासाइट है। पार्शियली मतलब पूरी तरह से डिपेंड नहीं है विस्कम, अ, स्टेम के ऊपर। ये क्या करता है, ये मिनरल और वाटर लेता है और यहीं पे रहता है स्टेम के ऊपर। पार्शियल स्टेम पैरासाइट है, इसे पता चलता है कि ये अपना खाना खुद भी बना सकते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो विस्कम है वो फोटोसिंथेसिस भी कर सकता है। और विस्कम के साथ एक लोरेंथस भी है जो पार्शियली स्टेम पैरासाइट है। ये तो हम बात कर रहे थे, अ, पार्शियल पैरासाइट्स की, लेकिन जो टोटल पैरासाइट होते हैं वो पूरी तरह से डिपेंड करते हैं ना, वो खाना खुद बनाते हैं। जैसे हमारी कस्कोटा होती है, अमरबेल प्लांट होता है, अमरबेल होती है जो वो बिल्कुल भी अपना खाना खुद नहीं बनाती है। क्वेश्चन नंबर 13 है, in convergent venation main veins converge toward apex, a common example of this is Smilax. देखिए जो मेन वेन जो होती है कन्वर्ज हो जाती है अपेक्स की तरफ, ठीक है। किस तरह से मेन वेन होती है हमारी, मैं बनाकर दिखा दूं आपको समझ आ जाएगा। इस तरह से ये हमारी लीफ है, ठीक है, ये मेन वेन है, कन्वर्ज हो जाती है अपेक्स की तरफ। कॉमन एग्जाम्पल इसका क्या है, स्माइलैक्स, ठीक। बाकी की जो पैरेलल वेनेशन होती है आपको पता ही है। जो लीफ हैविंग सिंगल और अनडिवाइडेड लामिना is called, जो लीफ होती है वो कई तरह की होती है, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए कि लीफ की टाइप्स क्या-क्या होती हैं। तो उसमें लीफ में जो अनडिवाइडेड लैमिना होता है उसको क्या कहते हैं, आपको लीफ के बारे में पता है? अगर नहीं पता है तो हम एक बार इसे देख लेते हैं। सबसे पहले लीफ के कैरेक्टर्स क्या होते हैं। कई बार हम सोचते हैं कि ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। चलिए देखिए क्या क्या फ़र्क पड़ता है। लीफ क्या है, डोर्सोवेंट्रल फ्लैटर्ड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। डोर्सल पार्ट भी होता है, वेंट्रल पार्ट भी होता है, फ्लैट होता है ये स्ट्रक्चर, जो कि नोड होता है स्टेम का, उससे अराइज होती है। ग्रीन होती है क्योंकि इसमें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्लोरोफिल होता है। जो लेटरल अपेंडेजेस होती हैं उस उसमें बड होता है, जो लीफ के लेटरल अपेंडेजेस होते हैं बड होता है इसके एक्सिल में, और एक्सोजीनियस ओरिजिन होता है इसका, ठीक है। और क्या करता है ये लीफ प्राइमोडियम जो शूट अपेक्स का होता है वहाँ से ये प्रोड्यूस होती है लीफ। अब लीफ के पार्ट्स भी आपको पता होंगे, जैसे लीफ बेस होता है, पेटियोल होता है, लैमिना होता है, मिडरिब होता है, वेन्स होती हैं, स्टिप्यूल होता है, ठीक है, आपको सारा पता है। लेकिन जो टाइप्स ऑफ लीव्स होती हैं उसमें क्या आता है, जो लीफ सिंपल होती है और एक कंपाउंड होती है। सिंपल लीफ में क्या होता है, जिसका एंटायर लैमिना होता है विदाउट इंसेशन होता है, ठीक है, उसमें कोई भी कट नहीं होता सिंपल लीफ में। कंपाउंड होता है, लैमिना मिडरिब के पास तक पहुँच जाता है। सपोज ये हमारी मेन मिडरिब है और इसमें जो लैमिना है ये मिडरिब के पास तक पहुँच जाता है। इस तरह से डिवीज़न होता है लीफ का। लीफ का जो मेन रिब होती है उसमें लैमिना डिवाइड करता है उसको, ठीक है। ये सिंपल और कंपाउंड की, जो कंपाउंड लीफ होती है वो पिनेटली कंपाउंड भी हो सकती है, ठीक है। लीफलेट्स प्रेजेंट होती हैं जिसमें बहुत सारी लीफलेट प्रेजेंट होती हैं कॉमन एक्सिस पे, जिसे रैकिस बोलते हैं बाद में, ठीक है। इस वाले को क्या बोलेंगे फिर, रैकिस, जिसमें लीफलेट्स प्रेजेंट होती हैं। तो ये तो हो ही नहीं सकता कि दोनों का जो जो अनडिवाइडेड है लैमिना उसको हम सिंपल आइदर कंपाउंड बोलें और सिंपल भी बोलें। इसका एक ही आंसर होगा फोर्टीन का, वो है हमारा सेकंड, ठीक है। सेकंड इसका आंसर होगा सिंपल लीफ, उसमें डिवाइड नहीं होता उसका लैमिना, कंपाउंड लीफ में डिवाइडेड होता है। Pattern of arrangement of leaves on the stem और ब्रांचेज is called. ये बड़ा अच्छा है क्योंकि बच्चे ना भूल जाते हैं कि हमें क्या क्या एक प्लांट के बारे में पता होना चाहिए। तो लीफ का पैटर्न तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसी तरह से जो फ्लावर्स है उसका अरेंजमेंट भी इंपॉर्टेंट होता है। तो जो लीफ का पैटर्न होता है, किस तरह से अरेंज होती हैं लीव्स, उस अरेंजमेंट को क्या कहते हैं आपको ये पता होना है, ठीक है। तो उसको फाइलोटैक्सी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फाइलोटैक्सी। और पेटियोल क्या है? पार्ट है। स्टिप्यूल क्या है? पार्ट है लीफ का। तो अगर हमें लीफ के पार्ट भी पता होते तो कितनी बेसिक सी चीज़ है लीफ का पार्ट पता होना। और ये एक नंबर का क्वेश्चन तो ज़रूर आता है, कोई भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ज़्यादातर वन वन मार्क्स के होते हैं। अगर आपको ये बेसिक चीज़ पता होती कि हमारा पेटियोल और स्टिप्यूल जो है वो लीफ का पार्ट होता है। पेटियोल क्या होता है? जो स्टोक होती है लीफ की, लीफ का जो जहाँ से लीफ अटैच होती है ये वाला हिस्सा, ये पेटियोल होता है। स्टिप्यूल क्या होता है?
जो कई प्लांट स्पीसीज होती हैं जो आउटग्रोथ होती हैं छोटी छोटी स्मॉल लेटरल आउटग्रोथ जो लीफ की बेस पे होती हैं, ठीक है, वो जो होती हैं ग्रोथ उनको स्टिप्यूल बोलते हैं। इस तरह से कंफ्यूज नहीं होना। वेन्स का भी आपको पता होगा, मिडरिब का भी पता होगा, लैमिना एपिपोडियम होता है जो आउटर जो मतलब किनारियाँ होती हैं उनको लैमिना बोलते हैं, ठीक है। और क्या होता है इसमें, और तो सब है बस पेटियोल और स्टेपल में हो सकता है आपको स्टेपल में आपको दिक्कत हुई हो, लेकिन ये भी अब आपका क्लियर हो गया है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। कुछ स्टेटमेंट दी हुई हैं और सेलेक्ट करना है करेक्ट ऑप्शंस को। देखिए, pulvinus leaf base is present in some leguminous plant. Pulvinus leaf base होता है कुछ लेग्यूमिनस प्लांट में प्रेजेंट होता है। Eichhornia, in Eichhornia the petioles expand, become green and synthesize food. Eichhornia में जो पेटियोल होता है वो एक्सपेंड हो जाता है। पेटियोल आपको पता चल गया क्या होता है? पेटियोल जो स्टॉक होती है लीफ की उसे पेटियोल कहते हैं। तो ये कह रहे हैं कि आइशोर्निया में पेटियोल एक्सपेंड होके ग्रीन रहता है और सिंथेसाइज करता है फूड को। अपोजिट फाइलोटैक्सी देखी जाती है गवावा में। कितने बेसिक से क्वेश्चंस हैं, है ना। अगर आपने, आप अगर डेली लाइफ में भी ये चीज़ें देखो, सबके घरों में गवावा का पेड़ होता है अमरूद का, तो अगर आप देखो किस तरह से अरेंजमेंट होता है उनका तो भी आपको एक, एक क्लू मिल जाएगा। लेकिन चलिए कोई बात नहीं है, अगर आपने नहीं देखा है तो भी इसका सही आंसर जो है पुल्विनस लीफ बेस होता है, लेगुमिनस प्लांट्स में प्रेजेंट होता है, ठीक है। फर्स्ट वाला सही है। और आइशोर्निया जो है पेटियोल एक्सपेंड करता है उसमें सच में, और वो ग्रीन रहता है और फूड सिंथेसाइज करता है, समझ गए, ये भी सही है। तो फर्स्ट और सॉरी आइशोर्निया में नहीं होता है ये, इसका अपोजिट फाइलोटैक्सी होती है गवावा में। जैसे गवावा की ब्रांच होती है ना, उसमें इस तरह से एक लीफ यहाँ होगी, एक ही अपोजिट फाइलोटैक्सी प्रेजेंट होती है। तो इसका सही ऑप्शन सेकंड है, और सेकंड में फर्स्ट और थर्ड जो है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शंस हैं। मैच करना है फॉलोइंग कॉलम्स को आपने। देखिए मॉडिफिकेशन ली ऑफ द लीफ दी हुई है और उसके बाद एग्जाम्पल दिए हुए हैं किस किस में मॉडिफाई होती है, किस तरह से होती है। सेवनटीन्थ का क्वेश्चन है। तो लीफ टेंड्रिल जो होते हैं, है ना, लीफ टेंड्रिल किस में होते हैं? पिज्म सैटिवम में। लीफ हुक्स किस में प्रेजेंट होते हैं? ये बिगनोनिया में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लीफ स्पाइंस किस में प्रेजेंट होते हैं? लीफ के कांटे जो होते हैं वो किस में प्रेजेंट होते हैं? वो युका में प्रेजेंट होते हैं। स्केल लीव्स किस में होती हैं?
कैजुएरिना में प्रेजेंट होती हैं। और फाइलोड किसमें प्रेजेंट होते हैं? अकेशिया में प्रेजेंट होते हैं। इस तरह के एग्जाम्पल्स को समझने के लिए थोड़ा सा हम डिटेल में कर लेते हैं। लीफ टेंड्रिल एक्चुअल में क्या होती है? ग्रीन थ्रेड लाइक जो स्ट्रक्चर बनते हैं उनमें स्केल लीव्स नहीं होती, ठीक है। अनब्रांच्ड और वो सपोर्ट के लिए एक्चुअली जो वीक स्टेम होती हैं उनमें we leaf tendril देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये पिज्म सैटिवम में होता है। ये टेंड्रिल्स किस में होते हैं? आपने मटर तो ज़रूर देखी होगी पिज्म सैटिवम, उसमें ये टेंड्रिल्स होते हैं। अब बात करते हैं लीफ हुक्स की, ठीक है। हुक्स का मतलब ही आपको पता चल रहा है कि जो मतलब क्लॉ की तरह होते हैं, पंजे की तरह होते हैं, ठीक है। बिगोनिया और एस्पैरागस में क्या होता है, ये लीफ हुक्स प्रेजेंट होते हैं। बिग्नोनिया और एस्पैरागस दो एग्जाम्पल हैं लीफ हुक्स की। उसके बाद लीफ स्पाइंस आते हैं। लीफ स्पाइंस कहाँ होते हैं? जो लीफ स्पाइंस होते हैं वो या तो पूरी लीफ का कन्वर्ट हो जाना होता है स्पाइन में, कांटे में बदल जाती है, या उसका एक पार्ट कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। क्यों हो जाता है? क्योंकि उनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है और कई बार ट्रांसपीरेशन को रोकने के लिए वो स्पाइन में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो जैसे ओपंशिया है, उसमें पूरी की पूरी लीफ जो है स्पाइन में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। आर्जेमोन है, आर्जेमोन में लीफ का सिर्फ मार्जिन स्पाइन में, कांटे में कन्वर्ट हो जाता है। अकेशिया है, ठीक है, इसमें स्टिपल्स जो है वो स्पाइन में कन्वर्ट हो जाते हैं। आपने देखा होगा अकेशिया जो कीकर होती है उसके बेस पे स्पाइंस होते हैं। तो इस तरह से जब आप चीज़ों को समझ के चलोगे तो आपको समझ आ जाएगा। स्केल लीव्स कहाँ होती हैं? जो स्केल लीव्स होती हैं वो एक्चुअली सेसाइल होती हैं, बहुत थिन होती हैं और मेम्ब्रेनस होती हैं, जैसे मेम्ब्रेन होती हैं उस तरह से होती हैं स्केल लीव्स। तो जब आप क्वेश्चंस करते हो तो अगर आप उन, इनके कैरेक्टर्स थोड़े बहुत जान जाते हो, जैसे टेंड्रिल्स क्या होते हैं, जो, जो इस तरह से मॉडिफिकेशन होती है लीव्स की जो पकड़ने के लिए काम आती है, तो आपको पीज़म का भी एग्जाम्पल याद आ जाएगा। हुक्स में जैसे उनके पंजे से होते हैं, है ना, स्पाइंस जो कांटे में बदल जाते हैं, जो चीज जो हम, कोई लीव्स या स्केल लीव्स में जैसे सेसाइल होती हैं, थिन होती है, ज़्यादातर इनका कोई फंक्शन नहीं होता। बेलेनोफोर्स या ओरोब्रैंकी में, ओरोबैंकी में होती हैं इस तरह की जो स्केल लीव्स होते हैं। फाइलोड किस में होते हैं? जो फाइलोड होते हैं वो एक्चुअली फ्लैट होते हैं, पेटियोल ग्रीन होता है और फोटोसिंथेसाइज करते हैं। फाइलोड एक्चुअली अकेशिया में और पार्किंसोनिया में भी होते हैं, ठीक है। तो अगर एक आध का क्वेश्चन का आंसर नहीं भी पता है आपको, जैसे फाइलोड का पता चल गया अकेशिया में होता है, है ना, तो जो ई का है उसमें ये फ-, फर्स्ट में दिया हुआ है, थर्ड में दिया हुआ है, इस तरह से आप ऑप्शंस देख सकते हो। तो बाकी के दो क्वेश्चंस तो वैसे ही कट गए, है ना, सेकंड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन तो वैसे ही निकल गया। अब लीफ, अ, टेंड्रिल का आपको पता है पिज्म सैटिवम में है। अब इसमें देखिए फर्स्ट में ही सिर्फ फिफ्थ का दिया हुआ है, तो, अ, ये आंसर ऑफ चांसेस हैं कि 90% आपका ये सही हो। उसके बाद हमारा आता है question number 18, the modification of petiole into leaf like structure is called. जो पेटियोल होता है अगर वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर बनाता है तो उसे क्या कहते हैं? थोड़ा सा दिमाग लगाओ और लिखो, तब मैं आंसर बताती हूँ आपको। आंसर है इसका थर्ड, फाइलोड बोलते हैं, ठीक है। जैसे ऑस्ट्रेलियन अकेशिया होती है जिसको हम विलायती कीकर भी बोलते हैं, वो होता है जिसमें आप देखोगे कि लीफ लाइक स्ट्रक्चर बनाता है पेटियोल जो होता है थोड़ा सा, और उसे फाइलोड बोलते हैं। 19 है द इनकरेक्ट स्टेटमेंट इज, इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको बतानी है। In Nepenthes lamina form picture like structure, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है। लैमिना जो होता है पिक्चर लाइक स्ट्रक्चर बनाता है नेपेंथिस में। Utricularia leaves modified to form bladder like structure, हमने क्या ढूंढना है इसमें से, इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी है भाई, ठीक है। तो ये भी ठीक है, लीव्स मॉडिफाई करती है ब्लैडर लाइक स्ट्रक्चर में। Drosera leaves are reproductive in nature, नहीं, ब्रायोफाइलम की लीव्स होती हैं जो वेजिटेटिव प्रोपगेशन में काम आती हैं। फोर्थ ऑप्शन में ये भी लिखा हुआ है, ड्रोसेरा में नहीं होता रिप्रोडक्टिव नेचर लीव्स का, ये रिप्रोडक्शन का काम करती हैं, मतलब वेजिटेटिव प्रोपगेशन में हेल्प करती हैं ब्रायोफाइलम, जिसको पत्थर चट बोलते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन सही है, सेकंड ऑप्शन सही है और फोर्थ ऑप्शन सही है। फिर से क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन में दोबारा से क्वेश्चन को देखो कि पूछ क्या रहा है वो। इनकरेक्ट स्टेटमेंट, हमारी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है थर्ड वाली, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 है the leaf less stem of onion which is produce to bear flower is called. देखिए जब भी हम अनियन देखते हैं, प्याज देखते हैं, तो उसकी जो स्टेम होती है लीफलेस होती है, है ना, और which is produce to bear flower is called, उसको क्या कहते हैं जिसमें फ्लावर्स भी होते हैं। अनियन होता है उस पर फ्लावर्स तो आते ही है ना, उसका सही आंसर है स्केप, ठीक है। इसको याद कर लेना आप, कुछ, कुछ एक चीज़ें ऐसी होती हैं जो बार-बार पढ़ेंगे तो हमें वैसे ही याद रहेगा। स्केप है, इसको कैसे याद करोगे, मतलब वो बची हुई है, वो, वो स्टेम ऐसी है जिस पे लीफ ही नहीं है, लीफलेस है, वो बच गई वो तो लीफ से, है ना। स्केप बचना होता है, स्केप उसका नाम है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करना। Till then bye bye.